जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है गलातियों की पुस्तक, उसका चौथा अध्याय और उसका पहला वचन। वचन कहता है, मैं ये कहता हूं कि उत्तराधिकारी जब तक नाबालिग है, यद्यपि सब वस्तुओं का स्वामी है, फिर भी उसमें और दास में कोई अंतर नहीं रहता। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, जब ये वचन पढ़ता हूं मैं, मुझमें एक चिंता सी उभरती है और मैं ये पाता हूं इस वचन के द्वारा कि परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा हमारा उद्धार हुआ है, लेकिन जो सामर्थ उसके अनुग्रह के द्वारा हमें मिला है, जो सामर्थ उसकी दया के अनुसार हमें मिला है, उस सामर्थ का हम उपयोग नहीं कर सकते। हम अभी तक नाबालिग हैं, हम अभी तक बच्चे हैं, हम उस दास की तरह अपने जीवन को बिता रहे हैं जो दास अविश्वासियों की तरह चलता है, लेकिन हम विश्वासी हैं, हम परमेश्वर की आत्मा के द्वारा जीते हैं। लेकिन कौन सी ऐसी वजह है जो हम नाबालिग बने हुए हैं? और वो वजह है अज्ञानता। होशे की पुस्तक चार का छह में परमेश्वर की यही चिंता थी कि मेरी प्रजा अज्ञानता की वजह से नाश हो रही है। आज परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें ज्ञान दिया है। आज परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें सामर्थ्य से भर दिया है। आज परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें अधिकार दिया है शैतान पर। लेकिन अगर वो ज्ञान हमारे अंदर नहीं है, अगर हमें उसकी पहचान नहीं है, अगर हमें उसकी समझ नहीं है, तो हम उस दास की तरह जिंदगी जी रहे हैं। हम उत्तराधिकार का उपयोग नहीं कर रहे हैं, हम उस सामर्थ्य का उपयोग नहीं कर रहे हैं, हम अपने दायित्व का उपयोग नहीं कर रहे हैं। इसलिए इसलिए मेरे भाई, नीति वचन दो में परमेश्वर ने कहा है, वचन कहता है कि हे मेरे पुत्र, मेरे वचनों को ग्रहण कर और मेरी आज्ञाओं को अपने हृदय में संचित कर। इसी का पांचवां वचन कहता है, यदि तू मेरे वचनों को ग्रहण करेगा, मेरी आज्ञाओं को हृदय में संचित करेगा, तो तू यहोवा के भय को पहचान सकेगा और तुझे परमेश्वर का ज्ञान प्राप्त होगा। वो ज्ञान जो हमें बताएगा कि हमारे अंदर क्या है, वो ज्ञान वो हमें बताएगा कि हमें परमेश्वर ने क्यों चुना है। हम परमेश्वर की ज्योति हैं, हम परमेश्वर के बच्चे हैं, उसकी संतान हैं। इसीलिए परमेश्वर ने यहोशू को कहा था, पहला पहला वचन, पहला अध्याय का आठवां वचन, कि व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे मुंह से कभी दूर ना हो, परंतु इस पर दिन रात ध्यान करते रहना, जिससे तू उसमें लिखी हुई बातों के अनुसार आचरण करने के लिए सावधान रह सके। जब तू अपने मार्ग को सफल बना सकेगा और सफलता प्राप्त कर सकेगा, तभी तू अपने मार्ग को सफल बना सकेगा। हमारी सफलता क्या है? हमारी सफलता यह है कि हमारा विश्वास हमारे अंदर है। हमारी सफलता यह है कि हम विश्वासी बनकर, एक आग बनकर, एक ज्योति बनकर इस दुनिया में चलें। हमारी सफलता यह है कि परमेश्वर के संतान के रूप में इस धरती पर चलें और दुनिया को बताएं कि हम कौन हैं। लेकिन वो कब होगा मेरे भाई, वो कब होगा मेरी बहन? जब वो ज्ञान हमारे अंदर पलेगा, जब वो ज्ञान हमारे अंदर रहेगा, जब वो वचन हमारे अंदर जिएगा। उस वचन को जीना है हमारे अंदर, ताकि हम उस उत्तराधिकार की शक्ति के द्वारा इस धरती पर चल सके और परमेश्वर का अद्भुत आशीष लोगों को दिखा सके। हम लोगों के लिए आशीष का कारण बन सके। हम कब बनेंगे लोगों के लिए लोगों के लिए आशीष का कारण जब वो शक्ति, वो ज्ञान हमारे अंदर होगा। इसलिए आइए भाई बहनों, आज का सुबह, आज की सुबह बहुत ज़रूरी है। आज का सुबह हमें वचन बताता है कि हम सिर्फ यही संतुष्टि ना कर लें कि हम परमेश्वर की संतान हैं, हम सिर्फ यही संतुष्टि ना कर लें कि हम स्वर्ग के अधिकारी हैं। नहीं, हमारे अंदर जो ज्ञान है, हमारे अंदर जो सामर्थ्य है, उसको हम कैसे उपयोग में लाएं, उस ज्ञान के लिए आइए अपने आप को नतमस्तक करते हैं, घुटने टेकते हैं अपनी पवित्र आत्मा के सामने। हे पवित्र आत्मा, हमें वो बुद्धि दे, हमें वो शक्ति दे। हम हम नाबालिग नहीं रहना चाहते, हम उत्तराधिकार का उपयोग करना चाहते हैं, हम उस शक्ति का उपयोग करना चाहते हैं, हम उस अधिकार का उपयोग करना चाहते हैं जो परमेश्वर ने हमारे अंदर डाल दी है, दे दी है हमें मुफ्त में, बयाने के रूप में, उपहार के रूप में। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। हम सुनने वालों के लिए प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, हर सुनने भाई सुनने वाले भाई बहनों के लिए आशीष और सुख और चंगाई मांगते हैं। परमेश्वर, वो अपने इस ज्ञान को, इस ज्ञान को, इस सामर्थ्य को यूज कर सकें, ऐसी कृपा कर, ऐसी बुद्धि दे, ऐसा बोझ दे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं और धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, आमीन।